नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे BHU Bsc Nursing Banaras Hindu University के बीएससी नर्सिंग कोर्स के रिगार्डिंग आपके काफ़ी सारे इश्यूज आ रहे थे। एक जो कॉमन इशू था कि सर नीट के अलावा भी फॉर्म फिल करना होगा, तो वो कैसे फिल करना होगा, आगे क्या फर्दर प्रोसेस रहेगी, और जो आपके सेकंड ये था कि कितने मार्क्स पे एडमिशन हो जाएगा, कट ऑफ क्या रहेगी, तो इन्हीं विषय पे आपको संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए, इससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों हम आ चुके हैं BHU की ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो इस BHU की ऑफिशियल वेबसाइट पे ही आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, आपके चाहे वो एडमिशन से रिलेटेड हो या आगे की जो फर्दर जो भी प्रोसेस आपके बीएससी नर्सिंग कोर्स के लिए रहेगी, तो उसकी भी इन्फॉर्मेशन आपको यहीं पे मिलेगी। तो आपको मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि आपने जिन बच्चों ने नीट का एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर दिया है, उनको नीट में का एग्ज़ाम देने के बाद में BHU के द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा और एक पोर्टल ओपन किया जाएगा। उस पोर्टल में दोस्तों आपको काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है, तो उसके लिए आपको सेपरेट रजिस्ट्रेशन है वो BHU की ऑफिशियल वेबसाइट पे ही करना होगा। तो उसमें आपको अपनी डिटेल्स फिल करनी होगी, जैसे कि आपके नीट के रोल नंबर क्या है, आपके नेम वगैरह जो पर्सनल डिटेल है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वगैरह, और आपने कितना स्कोर गेन किया है, तो वो सारी डिटेल्स आपको इसमें फिल करनी होगी। तो वो एक आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस या आप एक तरीके से कह सकते हैं कि वो काउंसलिंग प्रोसेस है। तो उसमें आप जैसे ही डिटेल्स अपनी फिल करेंगे तो उसके कुछ दिनों के बाद में आपकी एक मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। उस मेरिट लिस्ट में दोस्तों आपको दिया जाएगा कि इतने मार्क्स हैं या इतनी रैंक जिन बच्चों के आ रही है, रैंक निकाली जाएगी और आपके जो स्कोर हैं वो भी आपको एक लिस्ट निकाली जाएगी। तो उसमें आपको फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में बुलाया जाएगा कि इस रैंक के बीच में जिन बच्चों के मार्क्स आ रहे हैं या इतनी रैंक जिन बच्चों की बन रही है, तो वो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपके आगे की फर्दर प्रोसेस रहेगी। तो जो इन्फॉर्मेशन आएगी दोस्तों वो आपकी आएगी BHU की ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो जैसे ही आपकी इन्फॉर्मेशन आएगी उसके रिगार्डिंग मैं आपको सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको जमा करवाने हैं या आपके आगे किस तरीके से प्रोसेस होगी, तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको समय समय पर वीडियो के माध्यम से मिलती रहेगी। तो आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं। अभी जो आपको चिंता करने की है ज़रूरत दोस्तों वो है आपका नीट में अच्छा स्कोर गेन करना, क्योंकि अगर आप नीट में अच्छा स्कोर गेन नहीं कर पाएंगे तो दोस्तों आपको BHU Bsc Nursing में आप एडमिशन नहीं ले पाएंगे, क्योंकि आप जितना अच्छा स्कोर करेंगे उसी बेसिस पे ही दोस्तों आपको एडमिशन मिलेगा। क्योंकि आप सभी को पता है कि लिमिटेड सीट्स हैं और उन लिमिटेड सीट्स के लिए काफ़ी सारे बच्चे हैं जो इस काउंसलिंग में पार्टिसिपेट लेंगे और उनका स्कोर भी अच्छा रहेगा। तो आपको इसको लाइटली तो बिल्कुल भी नहीं लेना है। जो आपका अभी का समय चल रहा है वो बिल्कुल क्रूशियल टाइम है। इसमें आप जितना अपनी मेहनत करेंगे, जितना अपना समय आप स्टडी में दे पाएंगे, उतना ही अच्छा स्कोर है वो गेन कर पाएंगे। लेकिन ये भी नहीं है कि आप अभी बुक उठा के आप रीड करने लग जाए, क्योंकि आपको टाइम के हिसाब से अपनी स्टडी को फॉलो करना होता है और अपने जो पैटर्न है उसको चेंज करना होता है। उस बेसिस पे ही आप अपना स्कोर गेन कर सकते हैं।
तो दोस्तों अभी का जो समय है वो है आपका कि आप ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट दें और क्वेश्चन प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करें। अब दोस्तों इसके जो सीट मैट्रिक्स है उसके बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों अगर BHU में BSc Nursing कोर्स के लिए अगर सीट्स की बात करें तो टोटल सीट है 75। ये 75 सीट्स है ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इसमें भी आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है कैटेगरी के हिसाब से, जैसे जनरल कैटेगरी में 31 सीट है, 20 सीट है ओबीसी नॉन क्रीमीलेयर के लिए आपकी, और 11 सीट है एससी के लिए, और 6 सीट आपकी एसटी के लिए, और 7 सीट रखी गई है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। फिजिकल हैंडीकेप हैं वो BHU में एलिजिबल नहीं रहेंगे, तो ये आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों इसके अलावा जो आपका एक इशू आ रहा था कि सर पैरामेडिकल के जो कोर्सेज हैं उसके लिए क्या आगे की फर्दर प्रोसेस रहेगी, तो दोस्तों अभी तक उसके रिगार्डिंग कोई भी इन्फॉर्मेशन या कोई भी अपडेट नहीं आई है। तो जैसे ही उसकी अपडेट आएगी तो वो इन्फॉर्मेशन मैं आपको वीडियो माध्यम से प्रोवाइड करवा दूंगा। बात करते हैं दोस्तों आपकी BSc Nursing के रिगार्डिंग। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आगे की जो फर्दर प्रोसेस रहेगी वो रहेगी आपकी नीट के स्कोर के बेसिस पे आपकी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए उसका रजिस्ट्रेशन पोर्टल अलग से ओपन किया जाएगा, और उसके बाद में दोस्तों आपकी मेरिट लिस्ट आएगी और उस मेरिट लिस्ट के बेसिस पे ही आपको काउंसलिंग में अपनी चॉइस फिल करनी होगी। आप कोर्सेज हैं तो वो आपको लॉक करना होगा और उस बेसिस पे ही दोस्तों आपको कॉलेज अलॉटमेंट लेटर है वो प्राप्त होगा। तो इसमें सारा सब कुछ जो डिपेंड करता है दोस्तों वो डिपेंड करता है आपके नीट के स्कोर के बेसिस पे, क्योंकि फर्स्ट टाइम दोस्तों BHU के द्वारा BSc Nursing कोर्सेज में एडमिशन प्रोसेस है वो नीट के स्कोर के बेसिस पे हो रहा है। तो BHU आप सभी को पता है एक अच्छा यूनिवर्सिटी है, सबसे बेस्ट आप इंडिया के जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें काउंट किया जाता है। तो इसमें जो स्कोर रहेगा दोस्तों वो आपका हाई ही रहने वाला है। अगर जो बच्चे इसको हल्के में लेके चल रहे हैं कि हम इसमें 200 या 250 स्कोर करके आसानी से इसमें एडमिशन ले सकते हैं, तो दोस्तों वो अंधेरे में है, अभी भी उन्हें समझ में नहीं आ रहा कि कौन सी चीज़ है वो किस जगह पे जाएगी। क्योंकि अभी जिन बच्चों के अच्छा स्कोर गेन किया, जैसे कि अभी जो एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवा चुके हैं अपने अपने बेसिस पे जो कॉलेजेस, तो अगर उनकी भी कट ऑफ आप देखेंगे इस साल से 2021 से तो काफ़ी हाई कट ऑफ जा रही है। तो लाइटली बिल्कुल भी ना लें, अपना 100% दें। और जो लास्ट टाइम आपका बचा है इसी लास्ट टाइम दोस्तों अगर आप अपना 100% देंगे और अच्छे से स्टडी करेंगे तो आप अपनी सीट है वो 100% निकाले जाएंगे। अब आपके मन में ये रहेगा कि सर 75 सीट ही है, तो दोस्तों 75 सीट ही है, लेकिन आपको केवल एक सीट से मतलब है, वो एक सीट आपको चाहिए, बाकी 74 से आपको कोई भी मतलब नहीं है, चाहे वो किसी के पास भी जाए, आपको केवल एक सीट चाहिए और ये 75 में से आपको केवल एक सीट ही निकालनी है। अब जो आपका लास्ट टाइम अभी का बच रहा आपका 12 सितंबर का नीट का एग्जाम है, तो उसके लिए लास्ट टाइम आप किस तरीके से प्रिपरेशन करें, तो जैसा कि मैंने आपको बताया दोस्तों लास्ट टाइम में आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है। क्वेश्चन प्रैक्टिस ऐसे भी नहीं कि आपने उठाया और आपके मन में आ रहा है वही क्वेश्चन आप रीड कर रहे हो, आपको चैप्टर वाइज हर एक चैप्टर का जितने क्वेश्चंस बन रहे हैं वो सारे के सारे क्वेश्चन आपको सोल्व करने हैं।
उसमें आपके इनकरेक्ट करेक्ट क्वेश्चंस हैं वो आप चेक कर सकते हो और हर एक क्वेश्चन का आपको अगर डिटेल आंसर सॉल्यूशन मिलता है तो वो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। तो सबसे पहले तो आपको ये जो आपको टू वीक्स का आपका समय बचा है इसमें आपको फर्स्ट ये आपको फॉलो करना, सेकंड है आपको मॉक टेस्ट आपको अवेल करने हैं। तो आपके जो 15 डेज़ आपके बच रहे हैं अभी, तो उन 15 डेज़ में दोस्तों आप ये मान के चलिए कि रोज़ के आप तीन से चार मॉक टेस्ट पेपर तो आपके लिए मस्ट है, ये तो आपको देने ही है। आपको THEORY पे फोकस करना बंद कर दीजिए अभी, क्योंकि THEORY पे अगर आप फोकस करेंगे तो आप वो THEORY भी कंप्लीट नहीं हो पाएगी और आप असमंजस की स्थिति में आ जाएंगे। तो आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करनी है और मॉक टेस्ट है वो आपके लिए सबसे ज़्यादा मस्ट है दोस्तों। ये मॉक टेस्ट है, आप इन्हीं के बेसिस पे पेपर पैटर्न समझने को मिलेगा, किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे, आप कितना स्कोर गेन कर पा रहे हैं 180 क्वेश्चंस में से PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY का। तो जो आपका पोर्शन वीक है उसको आप अच्छे से ज़्यादा उस पर मेहनत कर सकते हैं, जो आपका पोर्शन है वो उसमें आप अच्छा कर रहे हैं तो उस पर आप थोड़ा कम समय दे सकते हैं। तो मॉक टेस्ट पेपर से दोस्तों सबसे बड़ा बेनिफिट यही होता है। तो दोस्तों मैंने क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए ई बुक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है और मॉक टेस्ट सीरीज़ का भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो मॉक टेस्ट पेपर है वो अवेल कर सकते हैं, बिल्कुल मिनिमम कॉस्ट में दोस्तों वो आप अवेल कर सकते हैं। सेवेंटी मॉक टेस्ट पेपर हैं। तो दोस्तों ये सेवेंटी मॉक टेस्ट पेपर ही इसमें आपको महाबचत ऑफर के तहत ये दिया जा रहा है। इसमें 65 प्लस मॉक टेस्ट थे, पाँच और एडिशनल ऐड कर दिए गए। पहले जो इसकी प्राइस थी दोस्तों वो फोर डबल नाइन थी, लेकिन अब इसकी जो प्राइस है वो आपकी टू डबल नाइन कर दी गई है। तो ये बिल्कुल सीमित समय के लिए ही है, आप जल्द से जल्द इसको अवेल कीजिए। वापस इसका फोर डबल नाइन है वो प्राइस कर दी जाएगी, तो अभी आप इसको अवेल कर लीजिए। इसमें आपको जो टोटल मॉक टेस्ट मिलेंगे दोस्तों वो सेवेंटी मॉक टेस्ट मिलेंगे। हर एक क्वेश्चन का आपको डिटेल आंसर सॉल्यूशन मिलेगा, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये दोस्तों आपके लिए मस्ट है। मैंने जैसा कि बताया आपको पर डे का आपको तीन से चार मॉक टेस्ट है वो ज़रूर अवेल करने हैं। टू डबल नाइन में दोस्तों आपको कहीं से भी आपको सेवेंटी मॉक टेस्ट पेपर हैं वो कहीं भी नहीं मिलेंगे। तो आप इसका फ़ायदा उठाइए और अपनी प्रिपरेशन को बूस्टअप दीजिए और अपनी एक सीट है वो कंफर्म कीजिए। अब आप दोस्तों इन मॉक टेस्ट पेपर को किस तरीके से अवेल कर सकते हो और साथ ही जो objective बुक है उसको भी किस तरीके से अवेल कर सकते हो, दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। तो दोस्तों आप जैसे मॉक टेस्ट वाले लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके का इंटरफेस आएगा। इसमें दोस्तों आप बाय now पे सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही बाय now पे क्लिक करेंगे तो आपको अपनी डिटेल्स फिल करनी है। डिटेल्स में अपना नाम फिल करना है, अपनी active email ID, phone number और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपको पेमेंट के लिए पूछा जाएगा। पेमेंट आप PhonePe, Paytm, debit card, credit card, net banking किसी भी मोड से पेमेंट कर सकते हैं। जैसे पेमेंट कंफर्म होगा आपको डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहाँ से डाउनलोड नहीं करते हैं दोस्तों तो जो आपने ईमेल आईडी यहाँ पे फिल की है इस ईमेल पे आपको ईमेल भी जाएगा, तो वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस टू वीक्स का समय को सही यूटिलाइज कीजिए, स्मार्ट एज के साथ में स्टडी कीजिए और अपनी जो सीट है उसको कंफर्म कीजिए। लाइटली लेके बिल्कुल भी नहीं चलना, मैं बार बार मैं कह रहा हूँ और आपका जो स्कोर है दोस्तों, इसमें आपको स्कोर आपको करना होगा मिनिमम 450 प्लस। अगर आप स्कोर लेके चलेंगे, ये मिनिमम स्कोर है दोस्तों। अगर आप 450 प्लस स्कोर लेके चलेंगे है तो ही दोस्तों आपकी इसमें चांसेस रहेंगे। अगर हो सकता है दोस्तों, अगर 500 प्लस वाले काफ़ी सारे बच्चे इस काउंसलिंग में पार्टिसिपेट लेते हैं और ये मान लीजिए 500 प्लस के 100 बच्चों ने इसमें पार्टिसिपेट लिया है, तो आपकी जो कट ऑफ है जो काउंसलिंग में, वो आपकी कट ऑफ वो 500 प्लस भी जाएगी दोस्तों। तो इसको लाइटली बिल्कुल भी नहीं लेना। मैंने जो आपको मिनिमम स्कोर बताया ये 450 आपकी जनरल कैटेगरी के लिए है, ये मिनिमम है। अगर जितना ज़्यादा लेंगे स्कोर उतना ही चांसेस आपके ज़्यादा से ज़्यादा बनने के चांसेस रहेंगे। तो दोस्तों ये आपके जो डाउट थे उसके रिगार्डिंग आपको सॉल्यूशन मिल गया होगा। कोई भी और डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ को नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।